बॉलीवुड इंडस्ट्री में यूथ आइकॉन कहे जाने वाले अभिनेता टाइगर श्रॉफ अपने दमदार एक्टिंग और डांसिंग मूव्स के लिए जाने जाते हैं, जिन्होंने बेहद ही कम समय में बॉलीवुड में काफी नाम हासिल कर लिया है और अपनी इसी मेहनत के बलबूते आज टाइगर श्रॉफ एक जाना माना नाम है, जिन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री को एक से बढ़कर एक कई बेहतरीन फिल्में दी हैं और उनमें इनके द्वारा किए गए हर अभिनय को काफी सराहा गया है। यही वजह है कि आगे भी अभिनेता टाइगर श्रॉफ यूं ही अपने दमदार अभिनय से हर किसी को अपना दीवाना बनाते रहेंगे। लेकिन आप इनके बारे में तो सब जानते हैं, पर क्या आप इनकी मम्मी के बारे में जानते हैं कि वो कौन है, क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं? तो डियर सब्सक्राइबर्स, आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इन सभी बातों से रूबरू करवाने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं, लेकिन इससे पहले आप बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के यूथ आइकॉन टाइगर श्रॉफ के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बॉलीवुड इंडस्ट्री के यूथ आइकॉन कहे जाने वाले टाइगर श्रॉफ का जन्म 2 मार्च 1990 को मुंबई में हुआ था, जहां इन्होंने American school of Bombay Mumbai से अपनी शुरुआती पढ़ाई पूरी की थी। फिर बाद में इन्होंने एमिटी यूनिवर्सिटी से आगे की पढ़ाई पूरी की। साथ ही इन्होंने मार्शल आर्ट में भी कई डिग्री हासिल की है। अगर बात करें इनके अभिनय करियर की तो आपको बता दें, फिल्मी बैकग्राउंड से ताल्लुक रखने वाले टाइगर श्रॉफ ने अपने करियर की शुरुआत साजिद नदियादवाला की फिल्म हीरोपंती से की थी और इसी से अपना बॉलीवुड डेब्यू किया था, जिसमें इनके एक्शन स्टंट्स को देखते हुए इन्हें कई और फिल्मों के ऑफर मिले, जिनमें इन्होंने बागी, बागी टू और स्टूडेंट ऑफ द ईयर जैसी कई हिट फिल्मों में काम किया और दर्शकों ने इनके अभिनय को खूब सराहा भी था, जहां काफी कम समय में टाइगर श्रॉफ बॉलीवुड का एक जाना माना नाम बन गए हैं, जो खासकर अपनी मार्शल आर्ट के लिए जाने जाते हैं। वहीं आपको बता दें कि वर्तमान में टाइगर अपनी अपकमिंग फिल्म हीरोपंती 2 और रैम्बो में बिजी हैं, जो जल्द ही बॉक्स ऑफिस पर दस्तक देने वाली है। लेकिन अगर बात करें इस दमदार अभिनेता की मम्मी के बारे में तो आपको बता दें कि इनकी मम्मी का नाम Ayesha Shroff है, जो कि एक जाने मानी अभिनेत्री और फिल्म निर्माता हैं, जिन्होंने बूम, ग्रहण और जिस देश में गंगा रहता है जैसी कई बेहतरीन फिल्मों का निर्माण किया है। साथ ही ये अपने दौर की बेहतरीन अभिनेत्रियों में भी रही हैं, जिन्होंने अपने दौर की कई बेहतरीन फिल्मों में अपनी अदाकारी का जलवा बिखेरा है। अगर बात करें इस माँ बेटे के बीच की बॉन्डिंग की तो आपको बता दें कि दोनों के बीच काफी अच्छा बॉन्ड देखने को मिलता है, जहां आपको Ayesha Shroff के सोशल मीडिया अकाउंट पर उनकी और टाइगर श्रॉफ की कई बेहतरीन तस्वीरें देखने को मिल जाएंगी, जिनमें वो अपने बेटे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करती हुई नजर आती हैं, जहां दोनों ही मां बेटे की जोड़ी काफी प्यारी देखने को मिलती है। तो दोस्तों, आपको अभिनेता टाइगर श्रॉफ की मम्मी से रूबरू होकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं और साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।